नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे 69 अजास इच्छक बरती latest update तो दोस्तो आज आज आपकी तारीक हो चुकी है 29 फरवरी 2020 के हम बड़ी updates देखने वाले हैं अगर दोस्तों सबसे अच्य बात होगी कि अगर दोपार बचकर 50 मेंट से केस 체क候 होोगा तो उमीद्तो है दोस्तों की 3 मार्श को ही केस final हो सकता है या एक से और दोस्ते सनुइआई हैं दोस्तो और सकती हैं फिर उसके बाद इस वीडियो में डिसकर्स करेंगे क्या सरकार लेगी बड़ा फैतला, जियां दोस्तों वे एक सवाल यहां पर खड़ा होता है कि योगी सरकार क्या बड़ा फैतला ले सकती है, मतलब आप देखें दोस्तों यह वैकेंसी आपने देखा होगा लास्ट में कु करने इस वीडियो में, और फिर बात होगे हमारी कुनतर रजा सिच्चक बड़ती, कोड़् अपडेट सीतापू टीम, जियां दोस्तों इनकी तरफ से क्या अपडेट्स आई उसको देखेंगे हम लोग सीतापू टीम की तरफ से, और दोस्तों नतर रजा सिच्चक बड़त केस कोट अपडेट टीम डिजवान अंसारी की कलम से तो दोनों अपडेट सम्झे दोस्तों देखेंगे सभी टीम की तरफ से क्या अपडेट सा रही है और किसकी जीतोगी फाइनल कटाप क्या होगी इस वीडियो का दोरान जानेंगे और एक और बड़ी अपडेट इंटर कालेजों में सिच्छकों के खाली है 48,000 पर आखिर कब भरेंगे सोचिए 48,000 पर अभी भी दोस्तों खाली है अब देखें ये वेकेंसी 2022 से पहले आज आती तो बहुत ही अच्छी बात रहेगी अगर दोस्तों इसी सरकार में ये वेकेंसी कंप्लीट होती तो आपको नौक्री मिल जाएगी अगर 2022 के आज पास ये वेकेंसी आती है अगर सरकार चेंज होगी फिर तो दोई कि आपको पता है दिक्कत होने वाली है प्रदेश में तीन वर्सों से अधर में लटकी 32,022 अनुदेशक वाज 4,000 उर्दू सिच्छक वर्ती इस अप्डेट्स को भी हम देखेंगे जो आज के न्यूजपेपर के माध्यम से अप्डेट्स आ रही है तो सबसे पहले अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पने हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे आने वाली वीडियो के हर एक नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और इस वीडियो को अधिक सदिक अपने दोस्तों के साथ वाट्सेप ग्रूप में सेयर गर के बता वीजे आखिर आज की लेटेस्ट अपडेट 29 फरवरी 2020 की क्या है सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे 69 जा सिचक बर्ती कोट अपडेट सीथापूर्ट टीम दिनांग 28-22-2020 तो दोस्तों जो कल की सुनुआई होगी उसके बात सीथापूर्ट टीम का क्या कहना उसको देखते हैं उसके बाद दोस्तों टीम रिजवानन सारिक तरफ से बात होगी उसके बात दोस्तों 60 और पैसर टीम के तरफ से भी बात होगी तो सभी का पच्छ दोस्ते हैं आपर हम देखेंगे और समझेंगे प्रदेश के सभी सिच्छा मित्र सातियों आपको आउगत कराना है कि आज कोट रूम में सिच्छा मित्रों के पच्छ की तरफ से सिर्फ दो लोग उपस्तित रहें एक मैं सोयम गुट्टू सिंग तथा राम सरड मौरे बायराईश टीम के तरफ से सातियों अपने केस के सुनवाईश 2 बच कर 25 बजे से सुरू हुई केस की सुरूआज डाक्टर एलपी मित्रा जी ने अपने कल के बचे हुए सेस आर्गुमेंट से की मिस्रा जी ने पॉइंट टू पॉइंट जबर जस्त बहस की जिसकी बदोलत विरोधियों के खेमे में भी दहसत का महौल है साथियों आज एलपी मिस्रा जी की बहस तीन बच कर पैतालित बजे डिटन समिशन जमा करने के साथ खत्म होती है इसके पश्या स्रीतापूर टीम के टॉप मोस्स सीनियर अधिवक्ता स्री एचस परिहार जी खड़े हुए तो उनसे मानिय पंकर जैसवाल जी ने का परिहार जी आप काभी सेम आर्गुमेंट है क्या इस पर परिहार जी ने का नहीं मेरी आर्गुमेंट टोटल डिफरेंट है और मुझे लगबर देड़ गंटे तक का समय चाहिए इस पर मानिय कोट ने सहमती जताते हुए अपने केस की सुनवाई दिना 3 मार्च 2020 को 2 बच कर 15 बजे से तैकी इस पर विपच्छी की तरफ से ठीक है मेहारत्मी मैम ने केस को आप्टर फ्रेस केस सुने जाने को कहा पर मानिय कोट ने उनकी इस बात को नकारते हुए 2 बच कर 15 बजे से सिर्फ और सिर्फ परिहार जी को फुल टाइम सुनने को कहा अब सातियों आने वाले मंगलवार को 2 बच कर 15 बजे से स्री एचेस परिहार जी वर्तमान अध्याच अवादबार एसोसियेशन का अरगुमेंट सुरू होगा जिनका कोट में खड़े होना हमारी जीत तै करेगा और उनका देड़ घंटे का अरगुमेंट ग्रोधियों के खेमे में पूर रूप से मातम लाने का कारे करेगा तो दोस्तों ये सीता पूर टीम का कॉंफिदेंस आपके सामने हम दिखा रहे हैं सातियों आप सभी लोग बिल्कुल परिसान ना हो जी सिच्छा मित्रों की ही होगी और हमारे सभी टेट पास सिच्छा मित्र साथी अपरेल मा में अध्यापक ज़रूर बनेंगे यहां दोस्तों हमने आपको पहले भी कहा था कि ये केस आपका अपरेल तक फाइनल हो जाएगा तो मैक्सिमम दोस्तों आपकी साथ पैसर उस पर रिजर्ट गोसित किया जाएगा उसके बाद जो आगे का दोस्तों प्रोसेस है न्यूकती पत्र का वो सुरू किया जाएगा तो नोट दोस्तों क्या है कल कोट में हुए ठीक है कुकरत की वज़े से सारे सिच्छा मित्र समाज की बदनामी करवाई गई और सबसे एहम बात तो यह है कि इसके पीछे विरोधी नहीं अपने ही पचके जैचंदों का हाथ था जो कभी नहीं चाहते कि हमारा या अपना या केस जीता जाए केस रिजर वो होते ही उनके चेरे से नकाब हटेगा अभी सभी टीम में मौन है क्योंकि 22,000 टेट पास सिच्छा मित्रों की जीत की जिम्यदारी हमारे कंदों पर है तो दोस्तों अगर इनकी इसाब से देखा जाए तो जो सिच्छा मित्रों की तादाद है तो आपके पास जो सिच्छा मित्रों की मेरिट काफी अच्छी है तो बीटीच के चात्रों को नुकसान तो होना लगबर ना के बराबर है मैक्सिमम दोस्तों बीटीची पास ठीक जोनों ने टेट पास कर रखा बीटीची के चात्रे उनकी नौकरी लगनी फ्रिक्स है अब दोस्त हम बात कर लेते भाई टीम रिजवान की तरफ से क्या अपडेट से उसको जरा आपनोग देखते हैं दोनों भरतियों के समानता के सापेज पासिंग मार्क एवं समान नियमा वाली संसोजन पर भी तरक दिया कोर्ट ने उनकी बहस को बिंदुवार नोट करते हुए कंसिडरेशन की बात पर एग्री किया इसके साथ साथ पार्ट आफ रिक्रूट्मेंट और डिफ्रेंसियेट बिट्विन रिक्रूट्मेंट एंड सेलेक्शन पर भी तरक दिया इसके अलावा रूल 14, रूल 2X पर भी बिंदु सार, मतलब बिंदुवार बहस की एल्पी मिस्रा साथ की बहस, उपेंद्र मिस्रा की बहस और कंपाइलेशन के इर्द गेर्द और पैरलल ही रही एल्पी मिस्रा साथ की पूरी बहस में विद्धी चाड़क के अमित दोदोरिया ने महतपूर दस्ता वेद दिये साथी साथ दोनों दिन असिस्ट भी किया, आज डाक्टर एल्पी मिस्रा साथ का सम्मेशन और बहस पूरा हुआ अब अगली सुनवाई मंगलवारत तीन मार्च को होगी जिसमें आप आगे के सेथ बचया दिवक्ता अपने बहस स्टार्ट करेंगे तो दोस्तो मतलब दोनों टीम का दोस्तो Segcha दोनों की दोस्तों आया कि साथ आया के के जाओ को लेकर यहां दोस्तों final क्या होगा? 60-45, 45 ठीक है? दोनों टीम दोस्तों full confidence में समय हैं, देखिए, 40-45 टीम के तरफ से दोस्तों कल जो बहस हुई है, वो थोड़ी से अच्छी हुई है, ठीक है? यहां हम कह सकते हैं, अभी तक 40-45 टीम के तरफ से जितने भी तरक दिये गए हैं, चाय अच्छी स्तिती में हैं, अब लाश्ट सुनवाई दोस्तों आपकी 3 मार्च को होने वाली है, दो बच कर 15 मिनट से मतलब एक proper समय दिया जाएगा, लंबी सुनवाई होगी, उस दिन दोस्तों के लगबग रिजर्व हो जाएगा, ठीक है? ओडर आपका लगबग रिजर्व कि दोस्तों आजाती है, आप लोगों की लिए आपने देखा होगा, कि अभी इंटर कॉलेजों में खाली है, आठाली से जार पद आखिर कब बरेंगे, इसमें वैसे मौका आपके 28 शात्रों को ही मिलेगा, आपको सभी को पता है, 28 शात्रों की एक अच्छी खासी खबर है, कि आने वाले समय में उनको और नौकरी का मौका मिलने वाला है, देखिए आप लोग क्या है, अपनी तयारी पूरी रखिए, 69 राद में दोस्तों आपको पास बेस्ट उपरचनिटी से यहां आप नौकरी तो पाएंगे, जितने चात्र बचते हैं, सभी को दोस्तों यह बा अगर आप BTC के छात रहें, अगर आपने दोस्तों अपलाई क्या होगा, तो सिवरे दोस्तों आपको 99,000 में नौकरी मिल जाएगे, चाहे 60, 65 की जीत हो, चाहे 40, 45 की हो, अगर आप BTC से पास करेंगे, तो आपको नौकरी मिलना है, क्योंकि आपके जो मेरिट होती दोस्तों आपके अच्छी रहती है, उसके बाद दोस्तों अगर आप पासिंग मार के एक राइट एडिया में आते हैं, तो पाज आएगे, देखिए इनकी जो कहना है कि 22,000 टेट पास इच्छा मित रहें खाली, इसके साथ साथ समझ रहें, 22,000 का मतलब, हमने आपको बता है कि 47,200 त तो काफी चात्र ऐसे होंगे, जो नौकरी नहीं पापाएंगे, 3,00,000 सदिक चात्र होंगे वो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक फायदा उनको मिलेगा, यह बात समझें, जो BTC वाले हैं, उनके Merit Academy के अच्छी है, उनको नौकरी मिल जाएगे, सिच्छा मित्रों को नौकर दे दी जाए, ठीक है, किसी ना किसी प्रोसेस है, सरकार ने खुदी का कि हम योगिता से समझावता नहीं करेंगे, जब दोस्तों बात यहाँ आती है, अगर 40-45 की जीत होती भी तो मामदा आपका सुप्रीम कोर्ट तो जारा है, यह बात तो सबको पता है, कि मामदा सुप् पता है, जब दोस्तों बात तो यह आता कि आप जलते जल इस वेकेंसी को पूरा करिए, लेकिन सरकार को लगाओ कर नहीं, यह हमारी हार है, क्योंकि उन्होंने का था कि हम योगिता के साथ समझावता नहीं करेंगे, तो अगर दोस्तों यहाँ पर 60-60 की जीत होती है, तो य सब डेट आये थी, आपने देखा होगा, तो इसका पूरा मपडेट अभी आपको कमेंड वाक से लिंक है के मादर में से दे देंगे, उसको आप जाएए चेक करिएगा, सारी यह बेट्स आपको मिलेंगी, अनुदेशक वा उर्दू सिचक भरती 3 साल से अटकी, दीके हर ए में प्रक्रिया शुरू हुई थी लेकि लिया भी 30 वार 2017 को रोग दी गई, अगर यहाँ पर सापा की सरकार होती, ठीक है समझे इस बात को, सापा की सरकार होती तो यह चातर नौकरी करते हुए दिखाई दे रहे होते, सरकार जब भी चेंज होती दोस्तों पुराने जो भी भरतिया होती है, चाहिए वो सिच्छक भरतिया हो, किसी भी प्रकार की बढ़तिया हो, उस पर तुरंत इस्टे ले लिया जाती है, रोक लगा दी जाती है, नहीं तो दोस्तों यह चातर भी आद नौकरी कर रहे होते हैं, अब देखे, जैसे आप यह वेकंसी आप देखने ह कि नहीं, इस वेकंसी को हम अपनी तरह से पूरा करेंगे, तो अब देखते हैं, दोस्तों क्या-क्या अपडेट्स आती हैं, फिलाल, तो वेट करते हैं, तीन मार्च का, और दोस्तों तीन मार्च को सब कुछ फाइनल हो जाएगा, उसी दिन, और पूरी दोस्तों उमीद है कि होली से पहले इस केस का ओडर रिजर्व हो जाएगा, ठीक है, उमीद तो दोस्तों यह है, और बाकी देखने वाली बात होगी, क्या होता है, तीन मार्च को लगबग लगबग दोस्तों केस फाइनल हो जाएगा, फिर मिलते हैं अंगली वीडियो में, तब तक किलिष्ट चैनेक्टेट और दोस्तों जाते जाते, आप लोग एक ही सवाल लाता कि सर आपके हिज़ाब से फाइनल कटाप क्या होगी, और क्या होनी चाहिए, देखे दोस्तों जो भी कोट का फैसला होगा, वो अंतिम फैसला होगा, कोट तरकों पर चलती है, वहाँ पर कुछ नहीं ह फिर मिलते हैं, स्टे किनेक्टेट